नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं वेफेर ट्रैवल्स की इस शानदार वल्वो B11R बस को इस बस की पुरणे मालिक कानडी ट्रैवल्स थे अभी इस बस को एपलस वेफेर ट्रैवल्स ने टेक और कर लिया है तो आज हम इस बस के बारे में सब कुछ जानेंगे ये बस हर रोज शेड़िटी टु बैंगलोर ट्रैवल करती है फ्रंट लुक की बात करें तो फ्रंट लुक आपको काफी शानदार मिलता है और इसे की साथ-साथ यहाँ पर हेडलेप्स की बात करें तो यहाँ पर आपको dual halogen single projector setup मिलता है with indicator और उसी के नीचे आपको शानदार fog lamp भी मिलते है और इस गाड़ी का front bumper भी काफी stylish है यहाँ पर Volvo का logo है जो काफी शानदार लगता है यह NL01 पाशेंगे यहाँ पर front side में आप देख सकते यहाँ पर आपको electronic adjusted mirror मिलते है with NRL यहाँ पर आप देख सकते triple mirror setup यहाँ पर दिया गया है और इस side में आप देख सकते यहाँ पर driver side दी गई है driver side में आपको upper side में एक CCTV camera भी इन्होंने लगाया गया है जो security purpose के लगाया है और यहाँ पर आप देख सकते इसका front axle front axle पर आपको dis brakes और air suspension मिलेगा air suspension होने के कारण गाड़ी में comfort काफी अच्छा होता है और गाड़ी की wheels भी काफी शानदार है यहाँ पर आप देख सकते इसके अलवा गाड़ी के graphics की बात करें तो यह गाड़ी currently travels के तरह own की जाती थी पर अब इस गाड़ी के मालक एपलेस वेफेर ट्रैवल से rear suspension की बात करें तो rear axle पर आप देख सकते यहाँ पर tire pressure देखा गया है और यह इस गाड़ी का drive axle है और इसके पीछे इसका steerable tag axle है अब देखते हैं गाड़ी के rear look को यहाँ पर आप देख सकते इस गाड़ी का शानदार rear look और इस गाड़ी पर graphics भी काफी शानदार हुए जिसके करण दोस्तों गाड़ी का look काफी उबर कराता है और जो rear side देख है वहाँ पर आप देख सकते चत कुछ उपर उठा हुआ है क्योंकि इसके जो rear slipper बर थे उनको एक अच्छी space मिल सके और यहाँ पर आप देख सकते इसके शानदार LED tail lamps इसमें आपको brake lamp, reverse lamp और brake lamp दी गए है और इसके अलाव यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका engine cover और engine room काफी शानदार दिया गया है rear side में आपको इस गाड़ी में destination board दिये गया है इसके अलाव इस गाड़ी में आपको height marker lamps भी दिये गया है इस गाड़ी के registration की बात करें तो इस गाड़ी को नागाइलन राज्च के कोई मा में register किया गया है जिसका code है NL01 और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इस गाड़ी का redditor mount है और बात करेंगे side glass की तो इस गाड़ी में आपको side में toughen glass मिलने वाले है जो आपात कालिम परिसिती में emergency glass का भी काम करते हैं और आपात कालिम परिसिती में passenger को बाहर निकाल सकते हैं यहाँ पर Volvo और Euro 4 की batching है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस गाड़ी का यह शानदार dashboard काफी शानदार लगता है चलते ही इस गाड़ी के intersection की तरब intersection में आपको काफी शानदार slipper birth मिलते हैं इस गाड़ी में आपको 42 slipper birth मिलते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं लेदर स्टिच डायमन पैटन में आपको बैक्राउंड मिलता है इसके अलाव आपको यहाँ पर दो AC वेंज दिये गए हैं जिनमें आपको रिडिंग लाइक और नायट लैम दिया गया है यहाँ पर कर्टर्स दिये गए है और यहाँ पर वूर्ड फिनिश आपको मिल जाती है अब ही हमारे साथ है गाड़ी के कैप्टन अमोल जी और अपसर जी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस गाड़ी का शानदर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और इस गाड़ी में आपको वल्व का आईशिप्ट मिलता है जो आईशिप्ट की वीडियो में आपने बताए आप आपको और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस गाड़ी का शानदर इंस्ट्रूमेंट कैनल यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें LCD मोनेटर मिलता है यहाँ पर AC की कण्ड्रोल्स आपको दिये गये हैं यहाँ पर MRC स्विच नुमेटिक दोर का स्विच है यहाँ पर होती है और इसके आलो आपको इस गाड़ी में music system भी इन्होंने addition लगवा के लिया है यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका इस गाड़ी का यह controlling switch और यहाँ पर इस गाड़ी का return switch है नीचे की lever से आप इस गाड़ी के trip वगरा को आपको इस गाड़ी में देख सकते हैं यहाँ पर इसका instrument cluster यहाँ पर पार्किंग ब्रेक एमर्जेंसी हूटर मिरर आजस्मेंट स्विच आपको इस गाड़ी में देख सकते हैं इसके आला आपको इस गाड़ी में hill hold assist traction control height adjustment switch भी दिया गया है और इसके लापको इस गाड़ी में battery cut-off switch भी दिया गया है जो गाड़ी के safety features में आता है और यहाँ पर इस गाड़ी का गेज भी दिया गया है जिसके कानों दोस्तों गाड़ी का intake manifold pressure आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर driver की comfort के लिए एक AC vent दिया गया है यहाँ पर दो lights भी दिया गया है और इसके अलवा background में आप देख सकते diamond stitch leather finishing आपको यहाँ पर मिल जाएगी और यहाँ पर आप देख सकते इस गाड़ी में आपको sun visor भी लिया गया है यहाँ पर mirror भी दिया गया है और यहाँ पर इसका शानदार instrument cluster और dashboard और यहाँ पर steps भी आपको दिये गए है जो काफी अच्छी लगती है अब जानते हैं गाड़ी की कुछ technical CHP की power provide करता है गाड़ी के torque की बात करें तो इस गाड़ी का engine इस गाड़ी को 1,900 Nm का torque provide करता है जो इस गाड़ी के segment के लिए सबसे अच्छा है और बात करें गाड़ी की gradability की यानि चड़ाय लगने की शमसा की बात करें तो इस गाड़ी की gradability 53.3% है यानि 29 degrees का hill ये चड़ सकती है और इसके अला इस गाड़ी के electrical system की बात करें तो इस गाड़ी में आपको 24 volt की electrical system में लेगी इसमें आपको 12 volts के 2 batteries आपको इस गाड़ी में provide किये गए है बात कर ले gearbox की तो इस गाड़ी में आपको Volvo का i shift मिलता है जिसमें आप 12 forward plus 4 reverse आपको gear pattern मिलता है इस गाड़ी के front axle, tag axle और rear axle पर आपको इस गाड़ी में fully air suspension मेलेगा और इनके आलवा आपको इस गाड़ी के हर wheels पर this brakes दिये गए है ABS और EBD के साथ और इसके fuel tank के बात कर ले तो इस गाड़ी में आपको 600 liters का fuel tank मिलता है और इसी की साथ सर इस गाड़ी में आपको कुछ optional fitment में provide की जाते है जैसे की chemical toilet, seat belts for every seat, ice box and fridge, aluminum wheels जैसे customizable option आपको इस गाड़ी में दिये गए है वो भी extra cost के साथ बात कर ले गाड़ी की कीमत की तो इस गाड़ी की on-road कीमत almost 1.45 करोड याने 1.5 करोड के आसपा से और इस गाड़ी में अगर आप कुछ additional एसरीज लगाते हो तो ये कीमत और भी बढ़ सकती है हम special thanks करते है इस गाड़ी की ओनर एपलस वेफेर ट्रैवल्स को जिन्होंने हमें इस गाड़ी का review करने का मोकर दिया और दोस्तो चलिए अभी इस गाड़ी का शानदार engine sound सुनते है अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप इस ओढ़ी को like कर सकते हैं और अगर आप channel पर नहीं होगे तो channel को subscribe करके आप हमारी चानल को support कर सकते हैं आपका बहुमुल्ले समय देने के लिए धन्यवाद, जय हिन, जय भारत